हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, अब विंटर का सीज़न धीरे धीरे जा रहा है तो बसंत का मौसम आ रहा है तो फूल सूख रहे हैं। अब हमारा काम होता है कि हम उनके सीड्स को कलेक्ट करें। तो इसी बात पे आज हम बात करते हैं कि जो मुर्गा कल की फ्लावर होता है, हमारा कॉक्सकॉम होता है, उसके सीड्स को हम कैसे कलेक्ट करेंगे। देखिए धीरे धीरे सभी सूख रहे हैं तो आज हम बात करते हैं कॉक्स कॉम की, मुर्गा कलकी, जिसको आम भाषा में मुर्गा कलकी बोला जाता है। तो हम उसके सीड्स को कैसे मतलब कलेक्ट करते हैं। और अभी उसका सीज़न जा रहा है, वो धीरे धीरे सूख रहा है। देखिए अभी तो मतलब आधे में ब्लूमिंग हो रही है और आधे जो हैं इसके सूख चुके हैं।
अरे आदत बन जाती तो रहते हैं वैसे।
तो इस टाइम पे हम इसके सीड्स को कलेक्ट करके रख लेंगे। ये बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है दोस्तों। देखिए बहुत सुंदर लगता है और इसके कलर भी आते हैं। मैंने तो इसका ऑरेंज कलर भी देखा है, ये तो रेड कलर है, बहुत ही सुंदर होता है और हाइब्रिड भी होता है और मतलब लंबा भी होता है और छोटा भी होता है। तो इसके मैंने छोटे प्लांट भी देखे हुए हैं और कुछ तो होते हैं बहुत लंबे होते हैं। बहुत इजी ग्रोइंग है ये, आप इसको मार्च से जुलाई तक कभी भी लगा सकते हैं। और एक बार आपके गार्डन में आ गया तो ये देखिए इसके फ्लावर जो है सूख रहे हैं। इस तरह से हम इनको बीजों को कलेक्ट कर सकते हैं। एक बार आपके गार्डन में आ गया तो हमेशा बना रहता है। अगर आप कलेक्ट करेंगे बीजों को तो अच्छे से आप रख सकते हैं और नहीं तो ये अपने आप भी जम जाता है दोस्तों। तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि इसके जो बीज हैं सूखे हुए हैं और हम इनको कलेक्ट कर सकते हैं। तो एक बार हम कलेक्ट करके रख लेंगे तो सेफ़ रहेंगे। बाद में जब इसका मौसम आता है जुलाई के टाइम पे तो आप सुखा के इनको फिर से ग्रो कर सकते हैं। और देखिए ये इसके बीज जो होते हैं ब्लैक कलर के होते हैं, बहुत छोटे से होते हैं ब्लैक कलर के। तो फिर आप अपने हिसाब से कहीं भी डाल सकते हैं। वैसे तो ये एक बार आपके गार्डन में आ गया तो कभी जाता नहीं है, इसके सीड्स गिर जाते हैं तो अपने आप ही इसका सीज़न आने पे ये जम जाएगा। जुलाई अगस्त में जमना शुरू हो जाएगा और जाड़े से पहले इसमें ब्लूमिंग हो जाती है, अक्टूबर तक इसमें ब्लूमिंग होना शुरू हो जाती है। तो अभी ये धीरे धीरे सूख रहा है। बहुत ही ईजी ग्रोइंग है, पानी की ज़रूरत भी नहीं है, बिना खाद के भी चलता है। तो आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिएगा। देखिए इस तरह से इसके फ्लावर को जहाँ से सूख गया उसी एरिया से हम रखेंगे और कलेक्ट करके रख लेंगे अगले साल के लिए। देखिए इस तरह से जो सूखा हुआ एरिया है, जो सूखा हुआ इसका पार्ट है उसको आप रख लीजिए और किसी भी पॉलीथीन वगैरह में बंद करके रख लीजिए तो अच्छे से सेफ़ रहेगा। और जब इसका टाइम आएगा जुलाई अगस्त में फिर से आप इसको डाल दीजिए तो बहुत सारे प्लांट आपके बन जाएँगे। और ऐसी जगह डालें जहाँ पर मतलब कि कम ज़्यादा घेर, ये ज़्यादा जगह घेरता है तो ऐसी प्लेस में रखें जहाँ पर ज़्यादा जगह हो और और दूसरे प्लांट को इसका डिस्टर्ब ना हो तो आप इसको बहुत सारे इसकी फ्लावरिंग इस, उस टाइम पे ले सकते हैं। एक बार खिलने के बाद बहुत दिनों तक बना रहता है इसका फ्लावर तो बहुत सुंदर लगता है। तो इसलिए आप अपने गार्डन में इसको ऐड कर सकते हैं दोस्तों और इसके फूलों का आनंद ले सकते हैं। और देखिए इस टाइप से इसके सीड्स होते हैं ब्लैक कलर के और ऐसे आप निकाल के इनको कलेक्ट करिए और इसका सीज़न आने पर आप इनको डाल दीजिए। और ये अपने आप भी ग्रो हो जाते हैं, पर आप डालेंगे तो अपने हिसाब से कहीं पर भी आप डाल सकते हैं सही जगह पे। तो इसलिए आप अपने गार्डन में इसको ऐड करिए। इसका अगर दूसरा कलर भी आपको मिलता है तो उसे भी ऐड करिए और बहुत सुंदर लगता है। बहुत लंबे टाइम तक इसके फूल खिले रहते हैं तो हमें ये चिंता नहीं रहती है गार्डन में अगर कुछ भी फूल नहीं होंगे तो ये हमेशा रहेगा।
ऐसे ही वीडियो बना रही हूँ मैं।
तो इसलिए आप अपने गार्डन में इसको ज़रूर ऐड करिएगा। देखिए इस टाइप से इसके सीड होते हैं और सुंदर लगता है। इसका एक दूसरा कलर ऑरेंज कलर आता है, उसको भी आप ले सकते हैं। वैरायटी भी इसकी चेंज होती है, लंबी और छोटी, तो वो भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। कुछ ऐसे फ्लावर ज़रूर होने चाहिए जो हमेशा बने रहते हैं, तो हमारा गार्डन जो है हमेशा सुंदर दिखता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।